श्री शिवाई नमस्तुभियन आप सभी लोग जानते है कि 22 अप्रेल 2024 को है, सोमवार चतुर्दशी का दिन और दोस्तों सोमवार का दिन तो होता ही भगवान शिवजी को बहुत ही ज्यादा प्रिये है, जब साथ में पर जाए चतुर्दशी तो भाई इससे अच्छी बात और कुछ भी नहीं हो सकती है, इसलिए दोस्तों आप लोगों को इस सोमवार चतुर्दशी के दिन एक गंगा की जल की कटोरी वाला उपाय जरूर करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों यह वह उपाय है, जिस उपाय को करने से आपके जीवन में जो भी आपका, बड़ा सा काम ह वह पूर्ण हो जाएगा आपने बहुत प्रयास कर लिया किसी काम को पूरा, करने के लिए उपाय भी कर लिया अपनी तरफ से पूरी मेहंत कर रहे हो पर आपका भाई काम नहीं हो पा रहा है, चाहे नौकरी से जुड़ा हुआ हो, चाहे परीक्षा से जुड़ा हुआ हो, अगर आपको कोई भी काम रुका हुआ है, अटका हुआ है, तो भाई आप लोगों को इस गंगा की जल की कटोरी वाले उपाय को जरूर करना चाहिए, क्योंकि यह वाला उपाय आपका वह काम पूरा कर देगा, उसके बाद में दोस्तों, अगर आपकी जीवन में कोई दु कटोरी वाले उपाय को जरूर करना चाहिए, पर उससे पहले दोस्तों, आप लोगों को इस वाले उपाय को अच्छे से समझना होगा कि आखिर इससे एक गंगा की जल वाली कटोरी वाले उपाय को आखिर हमें करना किसको है, किस समय करना है, और कहां पर करना है, ना तो सब पहले चीज दोस्तों हम जानते है इसे एक गंगा की जल वाली कटोरी वाले उपाई को हमें करना किसको है तो देखो हम आपके यहाँ पर बता दे कि इस वाले उपाई को घर के किसी एक बड़े व्यक्ति को करना है अब वह घर का जो बड़ा मुख्य व्यक्ति होगा वह कौन ह होगा तो देखो विशेश रूप से अगर आप पूछो तो घर की जो बड़ी माताएं बहने होगी उन बड़ी माता बहनों में से कोई भी एक माता बहन इस वाले उपाई को कर सकती है और अगर किसी कारणवश घर में जो माता बहने होती है वह उपस्थित ना हो या किसी का पुर्दशी के दिन तो आप लोगों को क्या करना होगा कि भाई इस वाले उपाय को घर का, कोई एक बड़ा सदसे भी कर सकता है, चाहे वह पुरुष ही क्यों न हो कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, अब अगला जो सबसे बड़ा प्रशना आता है, कि इस वाले उपाय को आखिर हमें करना किस समय सुबह के समय करना है, कि शाम के समय प्रदोश काल में करना है, तो देखो यहाँ पर हम आपको बता दे इस उपाय को जो करने का समय है, वह सुबह का समय है, सुबह कहने का मतलब है, कि जितना जल्दी सुबह कर सकते उतना जल्दी बाकी कर सकते हो, बाकी थोड़ा बहुत लेट भी हो, जाए तो 10, 11, 12 बजे तक करना शुरू कर दोगे तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप इस उपाय का फल ले सकते हो ठीक है, बाकी शाम के समय प्रदोशकाल में यह वाला उपाय नहीं होगा, इस बात का आप लोगों को ध्यान आता है, वह यह आता है, इस उपाय से जुड़ा हुआ की भाई इस उपाय को करना कहां पर है, तो देखो यह उपाय दो जगह पर होगा पहले तो आपके घर पर ही होगा शुरूआत इस उपाय की आपके घर से होगी है, ना और यह उपाय पूरा होगा भगवान शिव जी क मंदिर में ठीक है, आपके घर के पास में जो भी शिव मंदिर है, वहाँ पर जाकर यह, वाला उपाय पूरा होगा ठीक है, और दोस्तों अब हम आपको इस उपाय की एक और, सबसे अच्छी बात बता दे, तो दोस्तों इस उपाय से वीडियो एक बहुत ही अच्छी और बड बड़ा काम है, जिसमें आपको सफलता चाहिए पड़ेगी, तो भाई आप लोग उस विशेश दिन पर भी इस वाले उपाय को कर सकते हो, मतलब किसी भी दिन जब आपको लगे कि हाँ भाई, इस दिन हमारा बड़ा काम होने वाला है, और उसमें हमें सफलता चाहिए, इसम वाले उपाय को इस एक गंगा के जल वाली कटोरी वाले उपाय को समझा रहे है, ठीक है, तो दोस्तों हम समझते है, कि इस वाले उपाय को आखिर आप लोगों को करना कैसे है, इस उपाय को करने की विधी क्या है, सबसे पहले चीज दोस्तों आप लोग थोड़ा नाम में ह समझो एक गंगा की जल की कटोरी वाला उपाई मतलब की एक कटोरी है, उसमें गंगाजल भरा हुआ है, उसी का यह वाला उपाई है, तो सीधी सी बात है, दोस्तों उपाई के नाम में ही आप लोगों को समझा रहा। होगा की इसमें हमें गंगाजल की आवश्यक्ता पढ़ेगी कटोरी तो आप सभी लोगों के पास, होगी ही होगी तो एक कटोरी मतलब गंगाजल आप लोगों को इसमें आवश्यक्ता यहाँ पर पढ़ने वाली तो क्या करना है, आपके घर में जो गंगाजल उपस्थित हो और यहाँ पर हम आपको एक बात और बता दे कि इस उपाय को करते समय शुद्धता का विशेश रूप से ध्यान रखना है, ठीक है, सनान करके शुद्ध होकर ही इस उपाय को अपने घर पर शुरू करना है, और एक बात और ध्यान रखिएगा कि इस उपाय को करते समय जो गं गंगाजल की थोड़ी आवश्यक्ता है तो आप थोड़ा सा गंगाजल दे दीजिए वैसे इस समय सभी लोगों के घर में गंगाजल रखा ही होता है तो आप लोगों को यही काम करना है कि आपके घर में जो गंगाजल रखा हुआ हो इस गंगाजल को इस वाले उपाय में अपने घर में एक अच्छी सी कटोरी को लेना है, मीडियम साइज की एक छोटी सी जो कटोरी होती है, उसे लेना है, ना और शुद्ध वाली कटोरी लेना अच्छी वाली जो भी आप लोग भगवान के कारे में प्रयोग करते हैं, वह वाली कटोरी लेना है और कटोरी लेने के बाद क्या करना है अपने उस गंगा के जल की जो भी बाटकी हो या बोतल हो कुछ भी हो जिसमें अपने गंगाजल भर कर रखा हुआ हो उसमें से अपनी कटोरी के अंदर गंगाजल भर लेना है कितना गंगाजल भरोगे मतलब फ भरने के बाद सुबह के समय ही आप लोगों को क्या करना है कि अपने ही घर में जो रसोई घर है ना मतलब जिससे आप किचन वगेरा कुछ कहते हो तो भाई जो आपके घर में रसोई घर है उस रसोई घर में आप लोगों को चले जाना है और रसोई घर में एक ऐसा स्थान आपको वहाँ पर चले जाना है और देखो अगर किसी के घर में अगर यह वाला स्थान नहीं है, तो भाई आज ही बना लो क्यों की यह आपके पित्रों का स्थान होता है, इसलिए आपके घर में की रसोई घर में एक स्थान, एक ऐसा स्थान जरूर होना चाहिए, जहांपर आप लोगों को जाना है अपने गंगा की जल की कटोरी को लेकर जहां पर आपके घर के रसोई घर में पीने का पानी रखा हो या मटका रखा जाता हूं या परिंदा रखा जाता है ना उसे जगह पर जाकर दोस्तों क्या करना है अपनी गंगा की जल की कटोरी को वहां पर मतलब सिक्का चाहिए हमें नोट नहीं चाहिए चाहे वह एक का सिक्का हो चाहे वह दो का सिक्का हो चाहे वह पांच का सिक्का हो चाहे वह दस रुपे का सिक्का हो तो आपको लेना सिक्का ही है इस बात का ध्यान रखना है नोट नहीं लगेगा यहाँ पर इस उपाय में इस अभी आप लोगों को ध्यान रखना है, तो करना क्या है? आप लोगों को कोई भी एक सिक्का लेना चाहे एक चाहे दो चाहे पांच जो सिक्का आपको मिल जाए भाई कोई भी एक सिक्का लेना और इस एक सिक्के को लेकर आना इसी गंगा के जल की कटोरी जो आपने अपने घ महादेव जी का नाम लेते हुए आपने जो भी सिक्का लिया हो उस सिक्के को इस गंगा जल की कटोरी के अंदर आप लोगों को डाल देना कुंद केश्वर महादेव जी का नाम लेते हुए ठीक है, जैसी आप लोग इस सिक्के को इस कटोरी के अंदर डालते है, भाई आपका में इंटरव्यू में पास होने के लिए वाला उपाय किया है, धन प्राप्ति के लिए वाला उपाय किया है, तो भी अब आप लोगों को अपने काम में लग जाना है, ठीक है, अब दोस्तों यह कटोरी आपने रखी है, इसे सुरक्षित रखे रहने देना, इसे वहां से मत उ अब जैसे ही आपका काम पूरा हो जाता है और शाम को आपका अच्छा सिलेक्शन होगा या दूसरे दिन सिलेक्शन हो गया और यह जो भी आपकी परेशानी आपने सुबह उपाई किया शाम तक जो है काम पूरा हो गया या अगले दिन मतलब जिस मनो कामना के लिए जिस काम क जिस परेशानी के लिए आप लोगों ने यह वाला उपाय किया है, तो जैसे ही आपकी समस्या दूर हो जाती है, उसके बाद में आपको इस कटोरी को उठा लेना है, जब आपका काम पूर्ण हो जाए ठीक है, इस गंगा की जल कटोरी को उठाना है, शुधता का विशेश जल की कटोरी को लेकर जाना है, वहाँ पर जाना है, और सिक्के को तो डालना है, दान पेटी में और उसके बाद में यह जो गंगा के जल की कटोरी है, इस गंगाजल को आपको शिवजी की शिवलिंग के उपर कुंद केश्वर महादेव जी के नाम से आपको चढ़ा देना और भगवान से अपनी मनो कामना के लिए धन्यवाद भी करना है, इसके बाद आपका यह वाला उपाए यहाँ पर पूरा हो जाता है, श्री शिवाए नमस्तुर।